हलो बच्चों पिर आज कॉशन स्टार्ट करें देखो कल हमने पढ़ा था कि टूडी के अंदर कोई वैक्टर जो होता है उसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसका कैसे मैगनिचूड निकालते हैं उसकी कैसे डायरेक्शन फाइंड आउट करते हैं तो मैं एक बाद फिर से समझने की कोशिश करना है ठीक बटा हमने बोला था कि टूडी में टूडी में वैक्टर को कैसे लिखेंगे बटा ए वैक्टर इक्वल्स टू ए एक्स आई कैप प्लस एवाई जेक है इसका मैगनिचूड निकालने का फॉर्मूला बताया था मैगनिचूड बोले तो परिम परिमाण निकालने का फॉर्मूला बताया था एक्वल्स टू रूट अफ ए एक्स स्क्वेर प्लस एवाई स्क्वेर कल पडाया था और थर्ड फिंग इसमें बताई थी मैंने बटा आपको डाइरेक्शन डाइरेक्शन मीन्स दिशा दिशा निकालने के लिए फॉर्मूला बता है था 10 ठीटा इक्वल्स टू A y by A x और डाइरेक्टली लिखो तो ठीटा इक्वल्स टू 10 इन्वर्स A y by A x तूमारे सामने है सब कुछ कि टूडी में वेक्टर को रिप्रेजेंट करने का तरीका ये है ठीक है मैग्निट्यू निकालने का तरीका ये है और डाइरेक्शन निकालने का तरीका ये है इसके अलावा एक चीज और बताए थी बिटा components क्या components components means घटक घटक कैसे करते है जान से समझना फर एक्जमपल ये एक्स है ये वाला वाई है ये ये एक्सिस एंगल ठीटा है ठीक है ये एक्सिस एंगल कितना है ठीटा तो जिस एक्सिस के साथ ठीटा होता है वहाँ तो लगा देना कॉस्ट ठीटा क्या लगा देना बटा, cost theta, और जहां कुछ भी नहीं है वहां लगा देना, sin theta, clear, इसी diagram को change कर देता हूँ, यह angle theta बन गया हो, चीकर बटा, अब मैंने angle को क्या कर दिया, change कर दिया, बदल दिया, तो देखो, जिस axis के साथ theta होता है, बिना देखे क्या लगा देना, उसमें, cost, दूसरा बस्ता अपने आप क्या हो जाएगा, बटा, sin, क्या, अब अपन question करते है, बिना question के कुछ समझ में नहीं आता है, तो देखें, बटा, question क्या है, find out magnitude and direction of given vectors in, each case, यानि, प्रतेक स्तती में, प्रतेक स्तती में, दिये गए, शरिशों का, परिमार, वैर, दिशा, ग्यात, खीजिये, देखें बटा, इसमें चार question लिखवा रहा हूँ, ध्यान से समझना, i cap plus root 3 j cap, i cap plus root 3 j cap, clear, second होगा इसमें, i cap minus root 3 j cap, third question होगा पिटा, i cap minus ka root 3 j plus का, fourth question होगा पिटा, minus i cap minus root 3 j, अगर ये एक question आपने कर लिया, guarantee के साथ कहता हूँ, 2D में कोई दिक्कत नहीं आएगी, vector का सारा यही चारो question आपको समझा देंगे, एक एक करके step wise आगे बढ़ेंगे, तो अपने को समझ में आएगा, पहले first question को देखते हैं, फर्स्ट question को देखें, A vector जो होता है, वो क्या होता है बढ़े, A x i cap plus a y j cap, A vector को कैसे लिखते हैं अपन, A x i cap plus a y j cap, here, यहाँ पे जो हमें vector दिया हुआ है, A vector वो क्या लिखा हुआ है बढ़े, i cap plus root 3 j cap, on comparison, on comparison, मतलब तुलना से, तुलना करो विटा, तुलना करेंगे तो अब देखेंगे, कि यहाँ i है तो i की जगे i है, j है तो j की जगे j है, अब विटा जो A x आ रहा है, यहाँ पे A x की जगे कुछ भी नहीं आ रहा है, इसका मतलब A x का value कितना होगा विटा, 1, तो A x का value कितना होगा विटा, 1 होगया, and, A y, ay का value बोले बेटा कितना है root 3 ठीक है सबसे पहले क्या निकालेंगे बेटा magnitude क्या निकालेंगे magnitude magnitude बोले तो परीमान बोले बेटा magnitude का formula क्या बता है था under root ax का square plus ay का square under root में ax का square plus ay का square therefore a equals to क्या आजैगे बीटा root ax का square बोलो बन का square plus root 3 का square equals to under root बोलो बन का square कितना होगा बीटा 1 plus root 3 का square 3 क्या बन गया root 4 तो एक का value कितना आगे बीटा 2 एक वेली कितना आगे बीटा magnitude निकल लिगया next thing इसमें निकलेगी बीटा है direction क्या निकलेगी, direction तो direct formula बता है था theta equals to 10 inverse ay by ax तो देखें बटा, theta equals to 10 inverse ay by ax ay by ax ay का value कितना है, बताइए ay का value कितना है आप़े root 3 और ax का value कितना है बटा, 1 तो theta equals to 10 inverse root 3 आ गया क्या गया बटा, root 3 अब आप ये सोचिए कि ये जो root 3 आ रहा है 10 की table में कहां पे आता है अगर आता है तो ठीक है नहीं आता है तो आप अपना answer यहीं छोड़ देना यह answer correct है, बत अगर कोई value आती है तो इसका मतलब हमें इसको solve करना पड़ेगा अब इसको solve कैसे करेंगे, ध्यान से सुनना है मेरी बात को, root 3 आ रहा है तो बोलो बेटा, 10 0 का value कितना होता है, 0 10 30 का value, 1 by root 3 10 45 का value, 1 और 10 60 का value कितना होता है, बेटा, root 3 क्या होता है, root 3 इसका मतलब, इस root 3 को मैंने लिख दिया, 10 inverse 10 60 यानी root 3 की जगए मैंने क्या लिख दिया, बेटा 10 60, यह तो आपका इसे कैसे है root 3 की जगए 10 60 लिख दिया आप देखो, बेटा, 10 और 10 inverse दोनों क्या होगे, cancel out cancel मतलब, कट गए कट गए, तो अपना answer क्या बच्चा बेटा 60 डिगरी, किसना बच गया 60, answer solve अब दिक्कत क्या है अभी समझ में नहीं आएगा जब चारों क्वेशन कर लोगे तब आपको में एक साथ समझाऊंगा कि हुआ क्या था या, ठीक बटा ठीटा इक्वेशन को 60 हो गया next question को solve करते है second question में a vector equals to दिया हुआ है minus का i cap plus root 3 j cap since a vector क्या होता है बटा ax i cap plus ay j cap on comparison on comparison comparison आईगी जिए आई है ax नहीं दिखरा हो वहाँ पे लेकिन minus का sign है minus का sign है इसका मतलब जो चीज हाईड है वहाँ पे क्या है 1 और वहाँ पे minus का sign और लग रहा है तो ax का value क्या होगे बटा minus 1 and ay का value क्या आगे है बटा root 3 ठीक है first of all पहले क्या निकालेंगे बटा magnitude बोलिए formula क्या था equals to root ax का square plus ay का square यानि a equals to root ax का square बोलो बटा minus 1 का square plus ay का मतलब root 3 का square equals to root बोलो minus 1 का square क्या आएगा plus 1 plus root 3 का square 3 तो a equals to आगे बटा root 4 इसका मतलब answer क्या आया 2 एनि magnitude अभी भी हमारा 2 आ रहा है ठीक है second thing आतीए बटा बात करते हैं direction की किसकी बात करेंगे बटा direction ठीक है धान से समझना है direction में theta equals to 10 inverse ay by ax इसका मतलब theta equals to 10 inverse ay ay का value क्या है रूट 3 by 1 यानि 10 inverse root 3 लेकिन यहाँ देखो बटा minus का 1 है तो यहाँ under root के अंदर क्या आ गया minus का root 3 अब आपको दिक्कत कर देगा तो बला सर हम तो root 3 तो जानते हैं but minus का root 3 तो जानते ही नहीं अब दिक्कत यह create हो गई तो बेटा इसका एक तरीका है क्या तरीका है ध्यान से सुनना अब सारे questions के आंपर खुद करने लग जाओगे देखो first question में हम इसको इतना सा समझते हैं ध्यान से समझेंगे तो सब समझ में आएगा चलना हमेशा ऐसे है मेरी बात समझ में आगई यानि anti-clockwise चलना है क्या चलना है बेटा anti-clockwise पहले question में a vector equal to क्या था ax i cap plus ay j cap तो वहाँ पे क्या लिखा हुआ था बेटा i cap plus root 3 j cap मतलब ax का value 1 था ay का value क्या था बेटा root 3 तो देखो यह है plus का i यह है minus का i यह है plus का j और यह है बेटा minus का j अपने आप लिखो x का value 1 है x का value क्या है बेटा 1 यहाँ पे 1 लेलो i के साथ जो आ रहे 1 हो गया ay का value क्या था बेटा root 3 तो यह थोड़ा सा बढ़ा मानलो यहाँ पे हो गया यह point आगे बढ़ा तो यहाँ से एक vector बनाया हमें यह वाला यह vector बनाया तो यह जो angle है यहाँ से start होगा तो यह वाला angle कितना degree हो गया बेटा 60 कितना degree हो गया 60 यहाँ से निकल गय गया यह vector था आपका a vector तो यह angle आया 60 second question को जहां से संचे क्या आगया वहाँ पे माइनस आगया अब माइनस देखो कैसे होगा इसी diagram को फिर से recall कर रहे है यह ध्यान से note कर ले ना बेटा 60 कैसे है या 1 इदर से था root 3 इदर से था 1 इदर से root 3 इदर से तो एक vector draw कर दिया और x axis के साथ ऐसे angle लेना आपने को ठीक है तो यह कितना डिगरी होगे बिटा 60 खतम सेकंड कोश्चन को देखें इसी में अब देखेंगे सेकंड कोश्चन को देखेंगे आप i cap minus i cap j cap और minus का j cap अब बोलो बिटा x में कितना आ गया x कितना आ रहे minus 1 minus 1 का मतलब इधर की धरब तो यह माल लिजी minus 1 हो गया यहां पर ठीके बिटा और y भी कितना रहे बिटा root 3 यह तो root 3 हो गया यह आपका minus 1 हो गया इसका मतलब आपका point कुछ इस तरह से आएगा आएगा अब बात करेंगे कि यहां से यह वाला अगल कितना आएगा यह वाला अगल कितना आएगा तो यह एंगल कैसे निका लेंगे सोचीं देखे जब तक यह चीज़ आपको नहीं पता होगी कि एंगल कैसे निकलेगा तब तक हमारा question wrong है सब्ज़रे मैरी बात को ये तो पता लग गिया कि एंगल ये वाला होगा complete होगा बट एंगल कैसे निकलेगा तो इसी question को हमें समझना है ठीक है देखो बटा यहाँ पे minus का root 3 आ रहा है क्या रहा है minus का root 3 एक बार minus को भूल जाओ आप minus को क्या कर जाओ भूल जाओ minus को भूल गए तो ठीटा कितना होता अगर minus नहीं होता दो बोलिए बटा ठीटा कितना होता 60 डिगरी कितना डिगरी होता बटा 60 समझे बिरी बात को यह 60 डिगरी होता कौन सेक्सिस के साथ बनता बटा x वाले के साथ या y वाले के साथ आप खुद सोचो कुछ से के साथ x वाले के साथ मैंनिस वाले के साथ तो ये एंगल आपका हो गया 60 डिगरी किता डिगरी हो गया 60 तो remaining एंगल कितना बचा बचा 120 डिगरी कितना बचा 120 अगरी भी जिवास समझ में कैसे trigonometry पढ़ा ही थी तब मैंने बोला था बिटा 10 180 फट या इसको πाई माइनस फट लिख दू आप पहले तो ये बोलिये कौंसा क्वार्डेंट फट क्वार्डेंट फट आपसे कि माइनस का झी किसका अता है वन एक ती माइनस ठीटा बोलो ठीटा का वैल्यू कितना है 60 तो कितना ओगे बिटा 120 यह 10 120 के एक वाल है अब नेगेटीव वैल्यू देगा आप 10 120 कैसे निकालोगे वाग को पता होना चीए जैसे आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 10 90 प्लस 30 सेकंड क्वाडिन्ट है यानि मा 30 और माइनस को और 30 क्या होता है बिटा माइनस का रूट 3 तो आप चाहो जैसे तरीके से रिकाल सकते हो जिस एक्सिस के देखना आपने को वह देखना कौन सा एक्स तो एक्स वाले के साथ एंगल बना दिया रिमेनिंग पार्ट को हटा दो बाकि कितना बच गया 120 तो इसमें कुछ जास साइन चेंज होगे वहां साइन चेंज कर रहा हूँ ठीक है देखें ए वेक्टर एक्वल्स टू माइनस आई की जिए प्लस आई माइनस का रूट 3 चेक है ठीक है अब देखें पाटा इसको मैंगरी टू डारेक्ट बोल दो आपके आएगा 1 प्लस 3 रूट 4 कितना आगया 2 मैंगरी टूड में को दिक्कत नहीं आएगी मैंगरी टूड कितना आएगा अभी भी 2 टारेक्शन देखते है बिटा थीटा एक्वल्स टू वही टैनिवर्स रूट 3 माइनस का डिवाइड भी 1 और थीटा इक्वल्स टैनिवर्स माइनस का रूट 3 आ गया फिर पंगा हो गया आपके लिए पंगा होगा तो वापिस वही टरीका बिटा प्लस आई माइनस आई प्लस आई और ये सोरी प्लस ये और ये वाला माइनस का जे अब इसको जान से समझे अब पंग कहां कहां पर आएंगे विटा इसमें देखो एक्स का वैल्यू कितना है 1, ए y का value क्या है? माइनस का root 3 यहाँ के लगबग आ गया? यहाँ के लगबग आया तो इसका मतलब आपका vector ऐसा कुछ आएगा आपका vector ऐसा कुछ आएगा तो अब x axis कोंद सा है? यह वाला इस वाले के साथ यह कौन कितना बनाएगा? एंगल कितना बनाएगा? 60 तो remaining कितना रहा? यहाँ से चलना है anti-clockwise बोलो यहाँ तक कितना होगया बिटाइए? 300 कितना होगया? 300 तो इसका answer क्या आएगा? 300 clear? एंगल को देख ले रहाँ आपको नहीं समझे में आती है बोलो सर हमने बना तो दिया पट इसको करेंगे कैसे solve? कद वो भी आ रही है आपकी कि बोलो सर हम इतना complicated question है कैसे solve करेंगे? solve करने में दिक्कत नहीं है बिटा कि अबला आपको direction के हिसाब से देखना है कि जो x-axis है उसकी साथ एंगल बना दो बाकी को count कर लो fourth question को देखिए a vector equals to minus i minus का root 3 j magnitude तो वो ही आएगा बिटा 1 plus 3 means 2 10 आएगा direction देखेंगे बिटा theta equals to 10 inverse minus 1 by minus root 3 minus sorry क्या आएगा है यहापके? 10 inverse minus root 3 by minus 1 theta equals to 10 inverse root 3 अब बच्चा बोलेगा सर यहाँ तो 10 root 3 आगया direct root 3 आगया तो 10 60 कर दो theta का value साथ हो गया 60 answer है लेकिन ऐसा नहीं होगा क्यों हो? क्योंकि बेटा यह rule तो देखना पड़ेगा इसके वेना काम नहीं होगा तो यह rule देखते हैं कैसे बनेगा फिर से देखिए diagram बनाते हैं प्लस आई माइनस आई प्लस जे एड़ माइनस जे पोलिए बेटा AX का value कितना है यहाँ पे? AX का value कितना है? माइनस 1 AY का value माइनस का root 3 दोना में माइनस है मतलब AX वाला यहाँ पे माल लो इसको थोड़ा सा यहाँ पे माल लो point को, इस point को मिला के इसको आगे बढ़ा लो तब कौन सा angle होगे है बिटा? बोलिए हैं अब कौन सा angle 60 होगा आपका? तब आपको 60 देखनी की जोरत ही नहीं है इस vector को starting से count करते जाओ यहाँ से लेके यहाँ तक का angle और यह angle कितना डिगरी था आपका? 60 था यहाँ से लेके यहाँ तक का total angle है यह X था X वाले के साथ कितना बन रहा है बिटा? 60 तो यह angle कितना होगे बिटा? 180 तो यहाँ तक हो गया 180 तो यहाँ तक हो गया और 60 यहोगया तो कितना आएगा इसमें answer? ठीटा इक्वल्स टू 240 डिग्री ठीटा इक्वल्स टू 240 डिग्री overall क्या conclusion निकला? जहां से सुनना कभी भी एक्जाम में direct question को देखके यह मैं देखना सर यह value आगे था हम इसको answer टिक कर देंगे ऐसा कभी नहीं करना है ठीक है बेटा? अब मैं आपको question दे रहा हूँ घर के लिए जिसको आपको solve करना है और Monday को मुझे दिखाना है during class तभी मैं चेक कर पाऊँगा कि आप सही कर रहे हो या गलग कर रहे हो ठीक है बटा? एक बार सारे questions को repeat कर ले ना फिर दिमाग में recall करना कि कहां गलती हो रही है ठीक है? question देखिए आप question आपका root 3 i cap plus j cap root 3 i cap minus j cap minus root 3 i cap minus j cap और minus root 3 i plus का j cap चे चार question है विटा आपके लिए चे चारो question आपको ही करने है तरीका मैंने बता है magnitude तो कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको magnitude निकाल लोगे direction में भी आगए दोनों जगे plus है तो दिक्कत नहीं आएगी लेकिन जहां ये plus और minus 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 इस तरह की sign आगे तो थोड़ी दिक्कत आएगी अगर एक बार ऐसे questions बना लोगे तो दिक्कत ही खतम परमानेट ठीके पिटा next class में मिलेंगे बट उससे पहले मुझे इसका solution चाहिए आपसे ओके थेंक यू सो मच